नमस्कार दोस्तों सीमा गुप्त्तालाईफ लोग में आप सभी का स्वागत है आशा करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्त होंगे तो हम लोग आ गए हैं रामघाट के मंदिर चित्रकूट में है ये तो ये देखिए लिका है बोड़ पर चित्रकूट लिखा भी है चित्रकूट तो यह देखिए यहां पर हम लोगों ने खोग दर्शन वगदा किया घूमे टहरे हम लोग और नाव पर बैठे हैं हम लोग थे देखिए नाव पर बैठकर हम को मैं अब दिखाती हूं यह जोटी सा नदी है अकि रात को हम लोग गये थे बहुत ही अच्छा लग रहा था कितने लाइटे लगी हैं यहाँ पर बहुत ही अच्छा लग रहा था और ना भीहुँ शजी हुई है यह यह कभी मैं आप थी दिखाती हूं हम लोग नाव से उतर गए तो यह देखिए हम लोग घूम टहल लिए और काफी सारी नाव हैं उसमें सभी लोग वैठे हैं और घूम रहे हैं तो यहां हमें बहुत अच्छा लगा तो हम लोग देखिए अब जा रहे हैं मंदिर में तो यहां पर भी मंदिर है तो उसमें हम लोग दर्शन करेंगी, तो यहां पर देखिए, यह हनमान जी बड़े से बने हुए हैं, तो हम घुमते हुए, तो सारह देखते हुए जा रहे थे, esaamने यह देखिए हनमान जी हैं, बड़े से विशाल, दिखाते हैं, दीखते ही बन रहा था ये नजारा नाव अगैरा खोफ सजी हुई थी तो हम लोग आ गए मंदिर में दर्शन करने यहाँ पर देखिए राम सीता लचमाड यह पुजारी जी हैं तो हम लोगों ने यहाँ पर भी दर्शन किये यह देखिए बहुत सारी मूर्तिया वगैरा लगी हुई है तो बहुत अच्छा लगा यहाँ पर हमें तो हमने सोचा आप लोगों को हम दूर से ही दर्शन करा दें तो यह देखिए एक बजरंग बली और है मंदिर में छोटे से तो इसी तरह हम लोग घूमते फिरते हुए मंदिर के दर्शन करें हमने फिर दुबारा नाव का यहाँ नदी का नजारा हम लोग दिखा रहे हैं फिर से तो यह देखिए बहुत अच्छा लग रहा है नाव देखिए कितने अच्छे से सजय हुआ है और यह देखिए नदी नदी का व्यू दिखा रहे हैं तो यह राम घाट का है जहां केवट ने राम को बैठा कर उस पार पहु ये चित्र कूट में इस्थित है रामघाट तो ये देखिए सभी सरद्धा लोग नाव में खूम रहे हैं तो आज का मेरा ये वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके जरूर बताना चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना न भूलें